गर्मियों में घर ही नहीं, किचन भी बहुत गर्म हो जाता है। हमारे कमरों में एसी कूलर तो लगी है, लेकिन किचन का क्या? किचन में तो कुछ भी नहीं है और इतनी गर्मी होती है ना कि हमें खाना बनाकर जल्दी से एसी कूलर वाले कमरे में जाना होता है। आज मैं आपके लिए कुछ ऐसी kitchen tips लेकर आई हूँ जिससे आपका काम बहुत ही झट से हो जाएगा। Mohini ki rasoi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। तो चलिए आज की हम kitchen tips देखते हैं जो हर गृहिणी के लिए बहुत ही यूजफुल होने वाली है। सबसे पहली मेरी kitchen tips है फ्रूट्स को लेकर। हम जब भी फ्रूट्स को कट करते हैं तो आधा हम खा लेते हैं और आधा वो फ्रूट बच जाता है। उस बचे हुए फ्रूट को अगर आप फ्रिज में रखेंगे ना तो वो फ्रूट काला हो जाता है, ऊपर से ना सूख जाता है। तो हम क्या करें जिससे हमारा फ्रूट फ्रेश बना रहे। मैं यहाँ पर एप्पल की बात कर रही हूँ। एप्पल को अगर आप ऐसे ही आधा काट के रख देंगे तो वो ऊपर से काला हो जाता है। आपको कुछ नहीं करना है, बस लेमन लेना है और हल्का सा उस पर रफ करना है, निचोड़ना नहीं है, रफ करना है। एक सिल्वर फॉइल लेनी है और सिल्वर फॉइल से फल को कुछ इस तरह से हम पैक कर देंगे। आपको ये तरीका हर फल में यूज करना है, बस शर्त है नींबू नहीं लगाना है, नींबू सिर्फ आपको एप्पल फल पे लगाना है। इस तरह से अगर आप एप्पल फल को पैक करके रखेंगे ना, एप्पल कभी भी काला नहीं पड़ेगा। अगर आप यहाँ पर मैंगो को भी इस तरह से पैक करके रखेंगे तो मैंगो भी आपका इस तरह से नहीं सूखेगा। आप देख सकते हैं मैंगो ऊपर से सूख गया है। यही टेक्निक है, अगर आप इसको फॉइल में पैक करके रखेंगे फ्रूट आपके एकदम से फ्रेश रहेंगे जैसे आपने अभी कट किए हैं। दूसरी हमारी kitchen tips है किचन की स्लिप को लेकर। किचन की स्लिप बहुत गंदी होती है रोटी बनाने टाइम। आपको क्या करना है, आपको लेना है एक न्यूज़पेपर और पूरी स्लिप पर जहाँ पर भी आप रोटी बना रही हैं उस जगह पे आपको न्यूज़पेपर कुछ इस तरह से फैला लेना है। किचन में काम करना गर्मियों में स्पेशली किसी टॉर्चर से कम नहीं है। जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट हो जाती है ना, हर गृहिणी किचन में काम करने से कतराती है क्योंकि पसीना आता है, बहुत गर्मी लगती है। आप इस तरह से स्लिप पर न्यूज़पेपर बिछाएंगे ना तो इससे निकलने वाली गंदगी जब हम रोटी बनाएंगे ना तो उससे आटा निकलता है, आटा हमारी स्लिप पर नहीं फैलेगा और स्लिप को साफ करने का टाइम हमारा बहुत बच जाएगा।
वो
मैं इसी तरह से स्लिप पर ये न्यूज़पेपर बिछाती हूँ और सफाई का काम आधा हो जाता है। तीसरी kitchen tips है मेरी रूह अफ़ज़ा बोतल को लेकर। इसको हम बेकार समझ के फेंक देते हैं, पर जब भी घर में गेस्ट आते हैं ना तब हमें समझ में आता है कि इसका कितना बड़ा यूज है। आपको क्या करना है, जब भी आपके घर पर गेस्ट आए, आपके घर पर बोतलें कम पड़ रही हों तो आपको रूह अफ़ज़ा की बोतल को धोना है और धो के उसमें अच्छा पानी भरकर फ्रिज में रख दीजिए। फ्रिज में भरे पानी की बोतल रखने से आपके घर में ठंडे पानी की कभी भी कमी नहीं आएगी और गेस्ट आपकी फ्रिज की भी वाहवाही करेंगे कि आपके फ्रिज में पानी ठंडा कभी भी ख़त्म नहीं होता है। अगली किचन टिप है मेरी Sugar को लेकर। जैसे ही गर्मियाँ स्टार्ट होती है ना, हमारे घरों में Sugar की तो बाढ़ ही आ जाती है। मैंगो शेक बनाते हैं हम, शिकंजी बनाते हैं, रूह अफ़ज़ा बनाते हैं, लस्सी बनाते हैं, ठंडाई बनाते हैं और सब में चीनी का यूज होता है। अगर हम यही चीनी डालें ना तो हम घंटों घोलते रहेंगे और किचन में तो आपको पता ही है कि कितनी गर्मी है। चुटकियों में काम आसान हो जाएगा। आप मिक्सी से चीनी को इस तरह से पाउडर बना के किसी एयर टाइट कंटेनर में स्टोर करके रख लीजिए। चीनी का पाउडर बना के रखने से काम आपका चौथाई हो जाएगा। जो काम आपका आधे घंटे में हो रहा था ना, वो दस मिनट में हो जाएगा। मैं हर समर सीजन में इस तरह से चीनी ज़रूर पीस के रखती हूँ। जब भी मुक्कू या फिर मेरे हस्बैंड मुझसे कुछ भी ठंडा बनाने को बोलते हैं ना, मैं तुरंत झट से इस तरह से चीनी पाउडर यूज करके उनके लिए ठंडा सर्व कर देती हूँ। अगली kitchen tips है मेरी शिकंजी को लेकर। जब भी हमारे घर में गेस्ट आते हैं तो हम उनको कुछ ना कुछ ठंडा ज़रूर सर्व करते हैं। अब भाई किचन में इतनी गर्मी है, कौन किचन में बार बार जाए। तो लीजिए मैं आपके लिए इंस्टेंट शिकंजी आइस क्यूब बनाने का तरीका लेकर आई हूँ। ये बहुत ही आसान तरीका है, इसको तो यूज करके आपके बच्चे भी शिकंजी बना लेंगे। बस आपको करना क्या है, शिकंजी बनानी है, जैसे ही हम घर में नॉर्मली बनाते हैं ना वैसे ही बनानी है। बस इसमें पुदीना डालना मत भूलना। पुदीने से इतना अच्छा टेस्ट आता है ना कि जो भी पिएगा ना वो आपसे इस शिकंजी की recipe ज़रूर मांगेगा। थोड़ा सा हम इसमें काला नमक, काली मिर्ची डालेंगे। मैंने मुक्कू के कारण इसमें काली मिर्ची नहीं डाली थी, पर आप डालिए काली मिर्ची और काला नमक। सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब हम क्या करेंगे, एक आइस क्यूब ट्रे लेंगे और आइस क्यूब ट्रे में हम ये शिकंजी को भर देंगे। इस तरह से करने से आपका काम इतना जल्दी होगा ना, और जब भी आपके घर में गेस्ट आएंगे आप उनके साथ आराम से टाइम स्पेंड कर सकती हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आपके घर पे गेस्ट आए तभी आप इस इंस्टेंट आइस क्यूब की recipe फॉलो करें। समर सीजन में आप हर बार इसको इसी तरह से बनाइए, आपके घर में गेस्ट, बच्चे, बड़े सब खुश हो जाएंगे। बस आपको क्या करना है, गिलास में तीन से चार आइस क्यूब लेनी है अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। अब इसमें हम पानी डाल देंगे और आपकी इंस्टेंट शिकंजी रेडी है। आपको कोई भी कुछ नहीं करना, ना नींबू निचोड़ना है, ना चीनी घोलना है, बस पानी और आइस क्यूब आपकी रेडी है इंस्टेंट शिकंजी, जिसका टेस्ट बहुत ही अमेजिंग है। अगली किचन टिप है मेरी पुदीने को लेकर। हम सभी के घर में गर्मियों में छाछ ज़रूर पीते हैं, चाहे फिर वो सुबह का टाइम हो या फिर खाने के बाद दोपहर का टाइम हो या फिर शाम का टाइम हो। हमें पुदीने की छाछ पीना तो पसंद है, पर बार बार कौन मिक्सी चलाए, कौन बार बार मिक्सी को साफ़ करे। और गर्मी तो इतनी हो रही है ना कि हमें किचन में जाने का ही मन नहीं करता। तो फिर हम क्या करें जिससे हमारी बहुत जल्दी से मसाला छाछ बन जाए। आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको एक मिक्सी का जार लेना है, उसमें ढेर सारे पुदीने डालने हैं। आपको धनिए का पेस्ट पसंद है तो आप इसमें धनिए भी ऐड कर सकते हैं। नमक डालिए, काली मिर्ची पाउडर, भुने हुए जीरे का पाउडर और स्वाद अनुसार नमक डालिए। सारी चीज़ों को हम अच्छे से पीस लेंगे। यहाँ पर ध्यान रखना है आपको पानी ऐड नहीं करना है। अगर आपकी मिक्सी में बिना पानी के ये पुदीना नहीं पिसता है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकती हैं। फ़र्क ये है कि बिना पानी का ये पेस्ट ज़्यादा दिनों तक चलेगा और पानी के साथ ये पेस्ट पंद्रह दिन चलेगा। और देखिए हमारा पुदीने का पेस्ट रेडी है। अब जब भी आपके घर में या फिर बड़े बूढ़े छोटे बच्चे आपसे बोले आज तो मसाला छाछ पीनी है, तो आप सेकेंडों में उनके लिए मसाला छाछ बना सकती हैं। आप चाहें तो इसमें हरी मिर्ची का भी यूज कर सकती हैं। मैंने मुक्कू के कारण इसमें हरी मिर्ची का यूज नहीं किया है। अगली टिप है मेरी पानी को लेकर। हम सभी को ठंडा पानी इस सीज़न में पीना बहुत पसंद होता है। किसी किसी को फ्रिज को पानी पीने से उसको एलर्जी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, खांसी हो जाती है। तो आपको एक सिंपल सा काम करना है, जहाँ भी एसी कूलर आपकी चल रही हो ना, वहाँ पर आपको ये पानी की बोतल रख देनी है। पंद्रह से बीस मिनट ही होंगे और आपकी बोतल का या फिर बर्तन का रखा पानी काफ़ी ठंडा हो जाएगा। पलंग पर मुक्कू सो रहा है तो इसी वजह से मैं बहुत धीरे धीरे से वीडियो बना रही थी। तो फ्रेंड्स, आज मैंने आपके साथ शेयर की है गर्मियों में चुटकियों में काम किचन में हम कैसे करें। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो या फिर थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलना। मिलते हैं हम ऐसे ही एक और मज़ेदार यूजफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।